लोगसभा के चुनाव जैसे जैसे पास आ रहे है वैसे वैसे उम्मे द्वारों के समिकरन बदल रहे है अब इने त्रिजया प्रदा उतर प्रदेश लोगसभा शेत्र से चुनाव लड़ने के आशन का जताई जा रही है उस संदर्व में भाजपा में तेजी देखने को मिली है जैप्रदा इनको भाजपा के उमेद्वारी मिलने पर उनका सामना समझवादी पार्टी के आजम खान इनसे हो सकता है इससे पहले रामपूर से जैप्रदा दो बार लोगसभा पर चुनाव जीत कराई है तो रामपूर से ही समझवादी पार्टी के जेश्टर नेता आजम खान ये नव बार चुनाव जीत कराई है आजम खान और जैप्रदा इनका विवाद बहुत पुराना है जैप्रदा पहले समझवादी पार्टी में कारियरत थी 2009 को रामपूर में उनको रामपूर यहा से उमेद्वारी दी गई थी उस वक आजम खान ने उनके उमिद्वारी का विरोध किया था फिर भी जैप्रदा लोग सभा चुनाव जीत कराए इस पुराने रंजिश का बदला लेने का मौका जैप्रदा इनको खुद चल के आया है ऐसा उत्तरप्रदेश के राज किया गोल में बूला जा रहा है तो ख़बर में आज के लिए इतना ही आमेनस न्यूज लाइक की ख़बर देखने के लिए आज ही फ्लेश्टर से आमेनस इंडिया आप डाउनलोड करें और इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना पुले तब तक के लिए देने बाएए